हेलो फ्रेंड्स तो आज हम बनाने वाले हैं french fries एकदम मैकडोनल्ड स्टाइल में और बच्चों को तो ये खूब पसंद आती है, साथ में बड़ों को भी ये खूब पसंद आने वाली है। लेकिन इसके लिए हमें रखना है कुछ बातों का ध्यान, जिन्हें रखकर आप एकदम crispy, क्रंची और अंदर से मुँह में घुलने वाली french fries बना सकते हैं, वो भी मैकडोनल्ड स्टाइल में। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं बबीता और मेरे channel the mummy island recipes में आपका स्वागत है। तो french fries बनाने के लिए सबसे पहले लेंगे आलू, और यहाँ हमें इस चीज़ का ध्यान रखना होगा कि जो हमारे आलू हैं उनमें स्टार्च कम होना चाहिए और थोड़े लंबे साइज़ के आलू होने चाहिए, ताकि जब हम इन्हें कट करें तो हमारी french fries एकदम मैकडोनल्ड स्टाइल में आए। तो इनको अच्छे से छील लेंगे और जब आलू को अच्छे से छील लें तो इनको एक बार वॉश कर लेंगे। वॉश करने के बाद हम इन्हें कट करेंगे। कट करने के लिए सबसे पहले इनकी टिप्स को कट करेंगे, इनको एक अच्छी सी शेप देंगे ताकि ये अच्छे से इजी से लंबे लंबे पीसीज में कट हो सके। उसके बाद तीन से चार पोर्शन में इस तरह से इन्हें डिवाइड कर लेंगे और फिर लंबी लंबी french fries बनाएंगे। तो आलू को इस तरह से लंबा लंबा इक्वल शेप में काट लेंगे ताकि हमारी जो french fries हैं वो इक्वल आए। और देखिए बिल्कुल अच्छे से हमने कट कर लिया है, सारी french fries बिल्कुल अच्छे से निकल के आई। इसी तरह से सारे आलू हम कट कर लेंगे। सभी का हमने french fries बना लिया है और अब ये जो टिप्स हमने काटी थी इनको भी अच्छे से कट कर लेंगे। इनसे काफ़ी crispy जो french fries है वो बनती है। उसके बाद इनको हम ठंडे पानी में धो लेंगे, अच्छे से रगड़ेंगे और इनका जो एक्सेस स्टार्च है वो निकल जाएगा सारा। दूसरे बाउल में फिर से हम साफ़ पानी लेंगे और इसको ट्रांसफ़र कर देंगे साफ़ पानी में। उसमें भी एक बार अच्छे से इसको हम धोएंगे और धोने के बाद फिर से दूसरे बाउल में साफ़ पानी लेंगे और साफ़ पानी में इसको फिर से हम ट्रांसफ़र कर देंगे। तो ये प्रोसेस हमें चार से पाँच बार करना है जब तक कि जो सारा स्टार्च है वो निकल ना जाए और आलू का पानी बिल्कुल साफ़ ना रह जाए। जब एक बार सारे french fries हम अच्छे से ठंडे पानी में साफ़ कर लेंगे उसके बाद इनको हम हाफ बॉईल करेंगे। तो आप देख सकते हैं कि चार से पाँच बार अच्छे से धोने के बाद पानी है बिल्कुल साफ़ आया, इसका मतलब सारा स्टार्च निकल चुका है। अब इसे हम बॉईल करेंगे। तो बॉईल करने के लिए मैंने पतीले में पानी लिया है, उसको गर्म कर लिया है, एक चम्मच उसमें नमक डाल दिया है और नमक डालने के बाद इसके अंदर हमारी जो french fries हैं उनको ऐड कर देंगे और चार से पाँच मिनट के लिए इसे पकाएंगे। इससे ज़्यादा इसे हमें नहीं पकाना है क्योंकि इसे हमें हाफ़ कुक ही करना है। तो चार से पाँच मिनट हो चुके हैं, आप देख सकते हैं अच्छे से बॉईल आ चुका है और अब इसे हम निकाल लेंगे बाहर। और बाहर निकालने के बाद तुरंत से इसे फटाफट से ठंडे पानी के अंदर डाल देंगे। तो मैंने ठंडा पानी पहले से ले रखा था और उसके अंदर मैं एक मिनट के लिए इसे डिप कर दूँगी। जब एक मिनट हो जाएगा तो उसके बाद हम एक सूखा टॉवल लेंगे। तो यहाँ मैंने सूखा टॉवल लिया है और इसके ऊपर मैं इन्हें अच्छे से फैला दूँगी। एक बार अच्छे से फैलाने के बाद दूसरा टॉवल लेंगे या कोई दूसरा सूखा कपड़ा ले लेंगे और अच्छे से इसे प्रेस करेंगे। ज़्यादा ज़ोर से प्रेस नहीं करना, नहीं तो ये टूट जाएंगे। बिल्कुल हल्के हल्के से प्रेस करना तब तक जब तक कि इनका सारा पानी कपड़ा सोख ना ले। तो ये देखिए बिल्कुल अच्छे से पानी सोख चुका है और अब इसे हम वापस बाउल में ट्रांसफ़र कर लेंगे और इसके अंदर ऐड करेंगे कॉर्नफ्लोर। तो आप चाहे तो इसे बैचेज में भी ऐड कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ सबसे पहले एक चम्मच कॉर्नफ्लोर ऐड किया और इसको अच्छे से टोस्ट कर लिया।
ताकि अच्छे से मिल जाए। उसके बाद मैंने दूसरी चम्मच और तीसरी चम्मच कॉर्नफ्लोर के एक साथ डाल दिए। आप चाहें तो बैचेज़ में डाल के अच्छे से टोस्ट कर सकते हैं जब तक कि ये अच्छे से कवर ना हो जाए। आप चाहें तो इसमें थोड़ा सा नमक भी ऐड कर सकते हैं। अच्छे से टोस्ट कर लेंगे ताकि जो सारा कॉर्नफ्लोर है वो आलू की जो french fries है उनके ऊपर अच्छे से कोट हो जाए। अगर आपके घर में कोई पार्टी है तो आप इस तरह से प्रिपरेशन करके इसे डीप फ्रीजर में 10 से 12 घंटे रख सकते हैं और पार्टी वाले दिन निकाल के इन्हें fry कर लीजिए। लेकिन मैं इसे अभी बना रही हूँ तो मैं दो बार कुक करूँगी। उसके लिए मैंने पहले तेल गरम कर लिया है, पहले मैं हाफ़ कुक करूँगी, उसके बाद मैं इसे डीप fry करूँगी। तो मैंने यहाँ तेल को नॉर्मल गरम रखा है और उसके अंदर जो french fries हैं मैंने ऐड कर दिए। इनको हम ज़्यादा नहीं पकाएंगे, सिर्फ एक मिनट के लिए पकाएंगे और फटाफट से इसे निकाल लेंगे टिश्यू पेपर के ऊपर। और इसी तरह से जो सारे french fries हैं उनको मैं हाफ़ कुक कर लूँगी, यानी कि हाफ़ fry कर लूँगी। तो ये देखिए मैंने हाफ़ fry कर लिए हैं और इनको निकाल लेते हैं एक टिश्यू पेपर के ऊपर। तो इस तरह से सारी जो french fries हैं उनको हम हाफ़ fry कर लेंगे और हाफ़ fry करने के बाद दोबारा से इन्हें fry करेंगे ताकि एकदम crispy और क्रंची बने। तो उसके लिए मैंने तेल को अच्छे से गर्म कर लिया है और अब इन्हें बैचेज़ में तेल के अंदर डाल देंगे और एक से दो मिनट के लिए इन्हें पकाएंगे ताकि ये एकदम crispy क्रंची हो जाए और खाने में भी खूब टेस्टी लगे। तो एक बार इन्हें अच्छे से हिला लेंगे, एक से दो मिनट पकाएंगे और जब हल्की हल्की ब्राउन कलर की हो जाएंगी ना तो इनको हम निकाल लेंगे, ज़्यादा इन्हें ओवर कुक हम नहीं करेंगे। तो ये देखिए बिल्कुल अच्छे से इनका कलर आया है और अब इन्हें निकाल लेंगे एक टिश्यू पेपर के ऊपर। तो इस तरह से जो सारे french fries हैं मैंने उनको दोबारा से fry कर लिया है और अब इसे निकाल लेंगे टिश्यू पेपर के ऊपर। तो टिश्यू पेपर एक खुली प्लेट में लगाइए ताकि जब fry करने के बाद इन्हें फैलाएँ तो ये एकदम crispy क्रंची बने और इनकी जो नमी है वो निकल जाए। इसे सीजनिंग किया मैंने काले नमक के साथ, लाल मिर्ची पाउडर, थोड़ा सा डाला मैंने Chaat masala और बारीक कटा हुआ हरा धनिया। आप चाहें तो इसमें चीज़ पाउडर डाल सकते हैं, आपकी मर्ज़ी की कोई भी चीज़ इसमें ऐड कर सकते हैं। अच्छे से मिक्स कर लेंगे, टोस्ट कर लेंगे और ये लीजिए हमारी crispy क्रंची एकदम माउथ वाटरिंग फ्रेश फ्राइज बिल्कुल बनकर रेडी है। आ जाइए पार्टी करते हैं। तो ये लीजिए french fries रेडी हैं। वीडियो पसंद आई तो लाइक ज़रूर कीजिएगा और वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए आपके फ्रेंड्स और फैमिली के साथ। तो अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए तो प्लीज़ चैनल को Subscribe कर लीजिए और बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि आने वाली वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए tata, bye bye and thank you for watching.